आज का हमारा टॉपिक है कि यदि हम वजन कम कर लेते हैं तो वापस बॉंक्स बैक क्यों कर जाते हैं? जब भी हमारा वजन जादा होता है और हम एक वजन कम करना होता है तो हम बहुत मोटिवेटेड रहते हैं हम पाच बार खाने लग जाते हैं, हम प्रोटीन पे ध्यान लेने लग जाते हैं, हम जिम जोइन कर लेते हैं, एक्सरसाइस करना चालू कर देते हैं, खाना पीना कंट्रोल कर देते हैं, पर जब हम वजन कम करने लग जाते हैं, एक महिने में चार से पांच किलो, तीन महिने मे 10 kg तक वजन हम कम कर लेते हैं और कम करने के बाद हम चीजों को lightly लेने लग जाते हैं सोचते हैं कि वजन तो कम हो गया एक समोसा खालिया क्या हुआ शादी में चले गए शादी में खालिया 3-4 बर क्या हुआ एक दिन exercise नहीं करी तो क्या हुआ और चीजों को lightly लेने से वो bounce back होने लग जाता है जैसे कि एक गारी में petrol डालो तो वो जिन्दगी भर नहीं चलता वैसे ही अगर हमने वजन कम किया और nutrition लिया तो वो lifelong नहीं चलेगा इसलिए हमें पूरे time पूरी जिन्देगी हमें अपने वजन का ध्यान रखना है और चीजों को lightly नहीं लेना है और पांच बार खाना है हमारे protein intake का ध्यान रखना है और हमारे fiber intake का ध्यान रखना है और हमें exercise का भी daily ध्यान रखना है Thank you